Hello friend, welcome back to our YouTube channel mining concept. तो आज मैं कुछ कोल माइन रेगुलेशन से डिफिनेशन लिया हूँ और आदर भी माइनिंग में जो यूज़ होने वाले डिफिनेशन है तो उसको मैं डिस्कस करूँगा। लेकिन सारे डिफिनेशंस को एक ही वीडियो में डिस्कस करना संभव नहीं है, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि पार्ट वाइज सारे डिफिनेशन को बताया जाए। मेरा इरादा है कि जितने भी डिफिनेशन है कोल माइन रेगुलेशंस के और अदर इम्पोर्टेंट सबको डिस्कस करूँगा। तो चलिए इस डिफिनेशन सीरीज़ के फर्स्ट पार्ट में कुछ डिफिनेशन को देखते हैं। तो आज मैं दोस्तों तीन डिफिनेशन को कवर करूँगा। फर्स्ट है Abandoned working. Abandoned working क्या है तो आपके स्क्रीन में दिख रहा होगा, उसको भी आप लिख सकते हैं, याद रख सकते हैं, या तो मैं इसको लिखा हूँ, इसको भी आप याद रख सकते हैं। कोई भी डिफिनेशन हो या कोई भी चीज़ को याद करने से बेहतर है कि उसको बढ़िया से समझें। समझना बहुत ज़रूरी है और समझने के बाद आप अपने लैंग्वेज हिंदी हो या इंग्लिश में हो में आप बोल सकते हो। याद, याद कर लो, समझ लो, बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस याद रखें कि जो रेगुलेशन में है हुबाहू उस वही सेंटेंस को याद ना करें। हुबाहू वही सेंटेंस को याद करने के चक्कर में कई बार होता है कि ओरल हो या इंटरव्यू में हम जब बोलने की बारी आए तो हम कुछ ना कुछ मिस कर जाता हूँ। इसलिए कोई भी चीज़ को रटने की कोशिश ना करें, आप कोशिश करो कि समझो और अपने लैंग्वेज में बोलने की कोशिश करो। तो चलिए क्विक देखते हैं। Abandoned working, the working has been completely close and no intent to work in futures. कोई भी ऐसा working या कोई माइंस या माइंस का कोई पार्ट उसको कम्प्लीटली क्लोज कर दिया हूँ और ऐसा इंटेंशन है कि फ्यूचर में हमको यूज़ करना ही नहीं है, तो हम उसको कहते हैं Abandoned. नेक्स्ट है डिसकंटिन्यू। डिसकंटिन्यू का मतलब है कोई भी working, ऐसा working या कोई माइंस का या कोई माइंस अगर डिसकंटिन्यू होता है तो उसका मतलब होता है कि पूरी तरह वो क्लोज हो चुका है और उसको फिर मेरा इरादा इंटेंशन है कि फिर फ्यूचर में हम इसको यूज़ करूँगा, फ्यूचर में ओपन करूँगा, फिर उसमें काम करूँगा।
एक टर्म इसमें खाली एक्सेसिबल और इनएक्सेसिबल का बात होता है। तो ये जो डिसकंटिन्यू working है इसको इनएक्सेसिबल रखा गया है, मतलब कि इसमें रास्ता नहीं छोड़ा गया है। तो डिसकंटिन्यू और Abandoned working दोनों में डिफरेंस क्या है और सिमिलरिटी क्या है, चलिए देखते हैं। दोनों दोनों में सिमिलरिटी है कि कम्प्लीटली क्लोज दोनों है, दोनों कम्प्लीटली क्लोज सिमिलरिटी है। और इनएक्सेसिबल ये भी है, ये भी इनएक्सेसिबल है। आप सोच सकते हो जो वर्क को हमको फ्यूचर में कभी करना ही नहीं है उसको हम एक्सेसिबल छोड़ने का कोई इरादा रखेंगे ही नहीं या कोई मतलब ही नहीं है। तो इसमें हाइड है, एक्सेसिबल इसमें शो नहीं करते हैं डेफिनेशन में, लेकिन आप सोच सकते हो कॉमनली कि ये भी इनएक्सेसिबल है, ये इनएक्सेसिबल है, ये भी इनएक्सेसिबल है, लेकिन इसमें हाइड है। ठीक है, अब है डिफरेंस क्या है कि इसमें हम फ्यूचर में हम यूज Abandoned working में फ्यूचर में हम यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन डिसकंटिन्यू working फ्यूचर में फिर दोबारा कोई माइन अगर बंद कर दी गई थी तो उसको फिर दोबारा हम ओपन करेंगे, या दोबारा से कोई वर्क बंद था तो उसको फिर working में लाऊंगा। तो दोस्तों हम दोनों में डिफरेंस समझा, सिमिलरिटी समझा। अब समझते हैं कि Disused working क्या है। Disused working ऐसा working कोई माइंस या कोई माइंस का कोई पार्ट में कोई वर्क चल रहा था, टेम्पोरली कोई रीज़न से हम स्टॉप कर दिया और फिर कुछ दिनों के बाद फिर उस काम को या उस माइंस को फिर चालू कर दिया, तो हम उसको हम कहते हैं Disused working। इसमें एक टर्म है कि इसको एक्सेसिबल रखा गया है, इसको इनएक्सेसिबल नहीं किया हूँ, इसमें एक्सेसिबल है, इसमें रास्ता छोड़ा गया है, कोई भी रीज़न हो, चाहे मेजरमेंट का या कोई इन्फेक्शन का रीज़न से हम इसको एक्सेसिबल रखा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों Disused working मीन्स कोई भी ऐसा working को टेम्पोररी स्टॉप कर दिया हूँ और डिसयूज वर्क मान लिया हूँ और फ्यूचर में हम उसको यूज़ करूँगा, ओपन करूँगा, उसमें काम करूँगा और वो एक्सेसिबल, उसमें रास्ता छोड़ा गया है। तो दोस्तों आज हम तीनों टर्म को देखें, समझे। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन किस टाइप से पूछी जाती है या पूछा गया है। चलिए हम देखते हैं क्विक। तो क्वेश्चन है दोस्तों, फर्स्ट नंबर है Abandoned working means, abandoned working means, abandoned working means किससे जुड़ी हुई है? चलिए ऑप्शन देखते हैं। Close and no work again, close and work again, temporary close, accessible. तो हम जैसा कि जानते हैं abandoned working means close and no work again या नो वर्क इन फ्यूचर। तो ऑप्शन ए नंबर राइट है। आप देखते हैं दोस्तों second number, connection of discontinue working with. Discontinue working का किससे संबंध है उसको देखते हैं। ऑप्शन चलिए देखते हैं। Temporary stop, accessible, inaccessible, no work again. जैसा कि हम जानते हैं डिसकंटिन्यू working मीन्स एक्सेसिबल होता है, सॉरी इनएक्सेसिबल होता है, तो इसमें इनएक्सेसिबल सी नंबर जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं the working called disused working if, तो कौन सा working को हम Disused working मानते हैं? ऑप्शन नंबर देखते हैं, inaccessible, accessible and work again, work again, permanently stop. तो हम जैसा कि जानते हैं एक्सेसिबल होता है और इसको फ्यूचर में फिर वर्क करेंगे, तो राइट आंसर है आपका बी। तो दोस्तों इसी टाइप से क्वेश्चन पूछी जाती है या कई बार पूछा है, इसलिए मैं कोशिश किया कि आप क्वेश्चन कैसे पूछी जाती है आप समझो। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डेफिनेशन सीरीज़ के कुछ नए डेफिनेशन को लेकर आऊँगा। और जो दोस्त अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखें, उससे हमको मोटिवेशन मिलेगी और आपसे बहुत जल्द मिलने की, मिलने के लिए मुझे प्रेरित करेगी। तो thank you, thank you for watching.